Congress में अगला अध्यक्ष कौन बनेगा, इसको लेकर गहमा गहमी तेज हो गई है। लगभग ये तय हो चुका है कि अगला कांग्रेस का अध्यक्ष एक गैर गांधी होगा और इस पर ज्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ पूर्व विदेश मंत्री natwar singh जी हैं, जिन्होंने दशकों तक गांधी परिवार के साथ काम किया है। सिंह साहब, चुनाव हो रहे हैं, कई नाम सामने आ चुके हैं, अशोक गहलोत साहब का नाम सामने आ गया, थरूर साहब का नाम सामने आ गया, आप कैसे देखते हैं, क्या कांग्रेस पार्टी में एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है?
नहीं, मुझे नहीं लगता। गांधी परिवार अगर नहीं भी हो, कोई भी अध्यक्ष बने, वो मेरे ख्याल में या तो रोज टेलीफोन करेगा Rahul Gandhi साहब को, सोनिया, श्रीमती सोनिया गांधी को, या शाम को उनके पास जाएगा दस नंबर जनपथ और बारह नंबर तुगलक लेन, जहाँ पर श्री Rahul Gandhi रहते हैं। मुझे नहीं लगता कि ये बगैर उनकी इजाज़त के या बगैर उनको सूचना देने के कोई कांग्रेस अध्यक्ष काम कर सकता है।
अच्छा, अशोक गहलोत जी के मुख्यमंत्री पद को छोड़ने को लेकर संशय था, उसके बाद सवाल पूछा गया Rahul Gandhi जी से कि इसको लेकर, तो उन्होंने कहा कि हमको वी आर कमिटेड, जो वन मैन वन पोस्ट का जो फॉर्मूला है, उन्होंने ये ऐसा बयान दिया और शाम को ये साफ कर दिया अशोक गहलोत साहब ने कि वो मुख्यमंत्री पद का जो है वो छोड़ने के लिए तैयार हैं। उसको आप कैसे देखें?
नहीं, तो, तो अध्यक्ष तो श्रीमती सोनिया गांधी हैं, उनको ये बयान देना चाहिए था। श्री Rahul Gandhi ने तो इस्तीफा दे दिया कांग्रेस अध्यक्ष होने से, तो अब उन्होंने कोई पद तो है नहीं उनके पास, मगर उन्होंने इतने बड़े सवाल के ऊपर टिप्पणी की कि इनको एक पद रहना चाहिए, तो दो अख्तियार कैसे है इनके पास, ये नहीं है ना। मगर कांग्रेस में किसी की हिम्मत नहीं है कि वो सवाल इनसे करे कि आप ये कह कैसे रहे, ये मुश्किल है ना।
अच्छा,
और अशोक गहलोत तो वहाँ गए हुए हैं यात्रा के अंदर, अब वहाँ जाके क्या करेंगे, तो यही कहेंगे साहब कि वो आपने कह दिया है तो मैं धन्यवाद देने आया हूँ।